Welcome back friend, आपके YouTube channel Endless Study Center पे आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूं। और आपके आगामी परीक्षा UPTET/CTET या किसी भी प्रदेश स्तरीय टीईटी की मैं बात करूं या सुपर टेट की बात करूं तो ये जो सीरीज चलाई जा रही है अग्नि सीरीज, ये बहुत ही महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए सिद्ध हो सकती है। आज इस सीरीज के अंतर्गत मैं भाषा हिंदी यानी लैंग्वेज हिंदी के 20 महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेकर आया हूँ जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही लाभकारी सिद्ध हो सकते हैं। इसलिए वीडियो आप अंत तक देखिएगा। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरे डेली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और वीडियो तय समय पर देख सके। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और इससे संबंधित अपने व्हाट्सएप पे ग्रुप में जरूर शेयर करिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और आज के सीरीज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। सभी क्वेश्चन जो है मैक्सिमम ग्रामर बेसिस हैं, यानी ग्रामर पे आधारित हैं, और दो चार क्वेश्चन जो आपको मिलेंगे वो साहित्य से संबंधित भी मिलेंगे। तो आज के सीरीज का फर्स्ट क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन है निश्चल शब्द में कौन सा शुद्ध विच्छेदित रूप है, यानी निश्चल जो है में सही इसका संधि विच्छेद कौन सा होगा। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि संधि विच्छेद से भी क्वेश्चन आता है। तो यहाँ पे ये विसर्ग संधि है, पहली बात तो ये क्लियर कर लीजिए। क्वेश्चन कभी कभी पूछा भी है निश्चल में कौन सी संधि है, तो निश्चल जो है विसर्ग संधि है। आप सभी लोगों को पता है कि तीन प्रकार की संधियाँ होती हैं, स्वर, व्यंजन और विसर्ग। स्वर के अंतर्गत आपकी पांच संधियाँ आ जाती हैं, व्यंजन के अंतर्गत भी कई रूप आ जाते हैं और विसर्ग के अंतर्गत भी। यहाँ पे हम बात जो कर रहे हैं क्वेश्चन फर्स्ट की, निश्चल में निश्चल विसर्ग संधि है और निश्चल की संधि क्या होगी, करेक्ट जो आंसर होगा फर्स्ट क्वेश्चन का निधन चल हो जाएगा, निश्चल हो जाएगा। फर्स्ट यहाँ पे ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और क्वेश्चन ये रिपीटेड है, कई बार एग्जाम में आया हुआ है। और यहाँ पे पूछ रहा है कि परोपकार शब्द में कौन सी संधि है। तो परोपकार शब्द में जो है चार ऑप्शन है, ए विसर्ग, ऑप्शन बी गुण, ऑप्शन सी वृद्धि और ऑप्शन डी यण संधि। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा, यानी गुण संधि है परोपकार में। इसका जो संधि विच्छेद होगा पर धन उपकार होगा, ठीक है। इससे संबंधित सूर्योदय भी होता है, सूर्य धन उदय होता है। यहाँ पर इसका जो आ होता है, आ प्लस उ मिलके जो है ओ हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे परोपकार हो जाएगा। और परोपकार में कौन सी संधि है, गुण संधि है। गुण संधि के और भी जो उदाहरण हैं, सूर्योदय है, परोपकार है, इस टाइप के आ जाते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। मुख दर्शन में कौन सी संधि है। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन थोड़ा सा एरर है, यहाँ संधि नहीं होना चाहिए, यहाँ पे समास होना चाहिए कि मुख दर्शन में कौन सा समास है, प्रिंटिंग एरर है। ऑप्शन ए है बहुव्रीहि समास, ऑप्शन बी द्वंद्व समास, ऑप्शन सी तत्पुरुष समास और ऑप्शन डी द्विगु समास। तो क्वेश्चन जो करेक्ट आंसर का आंसर हो जाएगा क्वेश्चन थर्ड का, वो सी सही हो जाएगा, तत्पुरुष समास हो जाएगा, यानी मुख का दर्शन करना। आप सभी लोगों को पता है कि समास से भी क्वेश्चन आते हैं, समास छह प्रकार के होते हैं, कई बार क्वेश्चन ये पूछा गया है, ठीक है ना। जैसे आपका अव्ययीभाव समास हो गया, तत्पुरुष समास हो गया, द्वंद्व समास हो गया, द्विगु समास हो गया। तो इसका भी मैं चैप्टर वाइज जो है स्टार्ट करने वाला हूँ। टॉपिक के वाइज जो है हर चैप्टर में जो महत्वपूर्ण चैप्टर बन रहे हैं परीक्षाओं की दृष्टि से, उससे संबंधित जो क्वेश्चन आने लायक रहेंगे वो मैं आप सब लोगों को बताऊंगा। उन क्वेश्चनों को पढ़ लीजिए, उस चैप्टर को आप रिवाइज कर लीजिए, रिवाइज कर लीजिए, तो आपके जो क्वेश्चन है बहुत अच्छे स्कोर कर सकते हैं एग्जाम में आप। अगले प्रश्न से हम लोग चलते हैं। अगला प्रश्न जो हमारा है क्वेश्चन फोर है, जो शब्दांश शब्द जो शब्दांश शब्द के आदि में जुड़कर शब्द के पहले अर्थ को परिवर्तित कर देते हैं उन्हें क्या कहते हैं। यानी ऐसा शब्दांश शब्द का अंश जो शब्द के आदि में जुड़कर शब्द के पहले अर्थ को परिवर्तित कर देता है उसे क्या कहते हैं। तो यहाँ आदि का जो अर्थ हो जाएगा, आदि का मतलब होता है प्रारंभ, यानी वो शब्दांश जो शब्द के पहले जुड़ करके और उस शब्द का अर्थ जो है परिवर्तित कर देते हैं उन्हें क्या कहलाते हैं, वो या शब्द वो क्या कहलाएंगे। तो ऑप्शन यहाँ पे अव्यय, ऑप्शन बी प्रत्यय, ऑप्शन सी उपसर्गनाम और ऑप्शन डी उपसर्ग। तो जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हमारा उपसर्ग हो जाएगा। और उपसर्ग क्यों होगा मैं आप सभी लोगों को ये भी बताऊंगा। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि प्रत्यय और उपसर्ग से भी क्वेश्चन निश्चित है हर बार पूछे गए हैं, चाहे आपका यूपी टेट हो या आपका सी टेट हो या फिर आपका सुपर टेट भी हम कह सकते हैं, उसमें भी क्वेश्चन आए हुए थे। तो आ, कोई भी अगर शब्द है और शब्दांश के देखिए प्रत्यय को इंग्लिश में जो कहते हैं वो सुफिक्स कहते हैं और उपसर्ग को प्रीफिक्स कहते हैं। तो प्रीफिक्स जो होता है वो शब्दों के पहले जुड़ता है। जैसे अगर हम बात करें यहीं पर ही आ, कोई शब्द अगर हम ले लें, जैसे हार ले लें, ठीक है ना, हार। अब हार के अगर पहले जुड़ रहा है आ, तो क्या हो जाएगा, आहार हो जाएगा, ठीक। तो आ जो हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा, उपसर्ग हो जाएगा। और हार जो हमारा ये तो खैर शब्द है और शब्द के आगे शब्दांश जुड़ गया, आ जुड़ गया, तो आहार हो जाएगा हमारा। इसी तरह अगर जो शब्द बाद में जुड़ते हैं वो वो शब्द जो है वो प्रत्यय कहलाते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन कहा था कि आ, किसी शब्दांश के आदि में जुड़कर, आदि का मतलब पहले जुड़कर जो शब्द आ, पहले वाले शब्द के अर्थ को परिवर्तित कर देते हैं उन्हें क्या कहलाते हैं, तो उपसर्ग कहलाते हैं, सुफिक्स कहलाते हैं। और आदि का विलोम भी कई बार पूछा गया है, भी ध्यान रखिएगा। तो आदि का जो विलोम होता है वो अंत होता है। यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा कि आदि का मतलब अंत होता है, ठीक है ना। तो आदि का मतलब प्रारंभ में जो जुड़ते हैं, और उसका विलोम भी कई बार पूछा गया, आदि का क्या होता है, अंत होता है। चलिए हम लोग अगले प्रश्न पे चलते हैं। और अगला क्वेश्चन हमारा है कि दो स्वरों अथवा अथवा दो व्यंजनों के मेल को क्या कहते हैं। यानी दो स्वर या दो व्यंजन अगर आपस में मिलते हैं तो उन्हें क्या कहलाता है, वो क्या कहा जाएगा। ऑप्शन ए समास, ऑप्शन बी संधि, ऑप्शन सी प्रत्यय और ऑप्शन सी क्रिया विशेषण। तो अगर दो स्वर दो व्यंजन आपस में मिलते हैं तो उन्हें संधि कहलाते, वो संधि कहलाते हैं। अभी आप सभी लोगों को मैंने बताया भी हुआ है कि संधि जो है वो तीन प्रकार के होते हैं और इसमें स्वरों या फिर व्यंजनों का मेल होता है, या तो स्वर स्वर का मेल होता है या तो स्वर व्यंजन का मेल होता है।
चलिए अगले प्रश्न पर हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन है, आप सभी लोगों को पता है इस टॉपिक से भी क्वेश्चन आते हैं मुहावरा से, कि नाक रगड़ना का क्या अर्थ होगा। ऑप्शन ए नाक में चोट लगना, ऑप्शन बी इज्जत देना, ऑप्शन सी दीनतापूर्वक प्रार्थना करना और ऑप्शन डी चापलूसी करना। तो क्वेश्चन सिक्स का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा दीनतापूर्वक प्रार्थना करना। नाक रगड़ना का अर्थ क्या हो जाएगा? दीनतापूर्वक प्रार्थना करना। अगला क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बेसिक क्वेश्चन है, उन्मूलन का विलोम क्या होगा? उन्मूलन का मतलब होता है किसी चीज़ को जड़ से नाश कर देना, खत्म कर देना, नष्ट कर देना। तो इसका विलोम क्या होगा? तो इसका विलोम जो हो जाएगा, चार ऑप्शन है, उत्थान, उत्कर्ष, रोपण, अवनति। तो ये जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा, यानी रोपण हो जाएगा। उन्मूलन यानी नष्ट कर देना पूरी तरीके से। उसका विलोम शब्द क्या हो जाएगा, उल्टा क्या हो जाएगा, किसी चीज़ का रोपण करना। जैसे प्रश्न आता है, कई सेंटेंस भी आता है फिल इन द ब्लैंक्स में कि वनों का जो है उन्मूलन कर दिया गया, यानी वनों को पूरी तरीके से समाप्त कर दिया गया है। तो उसका उल्टा क्या हो जाएगा कि फिर से रोपण कर दिया जाए पौधों को, जिससे फिर से नए तरीके से वन आ जाएं। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट है कि महावीर प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल को क्या संज्ञा दी है। ऑप्शन ए चारण काल, ऑप्शन बी आदिकाल, ऑप्शन सी वीर काल और ऑप्शन डी बीज बीजोपन काल। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जैसा कि हिंदी का सेक्शन ये चल रहा है और आपकी परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज चल रही है, इसलिए किसी भी वीडियो को मिस मत करिएगा। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने आदिकाल को जो है बीजोपन काल की संज्ञा दी हुई है। क्वेश्चन डी यहाँ पे ऑप्शन जो है इसका सही हो जाएगा, क्वेश्चन एट का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन है, अति सूघो स्नेह को मार्ग है किस पंक्त, किसकी पंक्ति है या किस चीज, किसकी, कहाँ से ये पंक्तियाँ जो हैं ली गई हैं। तो ऑप्शन ए है Alam, option B Bodha, option C Thakur और ऑप्शन डी घनानंद। तो ये पंक्ति जो है ये घनानंद से ली गई है। क्वेश्चन नंबर नाइन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो डी सही हो जाएगा। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर टेन बहुत इंपॉर्टेंट है और कई बार क्वेश्चन ये रिपीट भी हुआ है। कालिंदी का पर्यायवाची क्या है? Option A Saraswati, option B Lakshmi, option C Ganga और ऑप्शन डी यमुना। तो करेक्ट आंसर जो हो जाएगा डी हो जाएगा, यानी यमुना का पर्यायवाची शब्द जो है कालिंदी है। अगले क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है और क्वेश्चन कह रहा है कि आधुनिक हिंदी साहित्य की पहली आत्मकथा के लेखक कौन माने जाते हैं? आधुनिक हिंदी साहित्य की पहली आत्मकथा जो है उसके लेखक कौन माने जाते हैं? ऑप्शन आपके पास चार हैं, बाबू श्याम सुंदर दास, देवेंद्र सत्यार्थी, हरवंश राय बच्चन और एक ऑप्शन जो आपका और बच रहा है जयशंकर प्रसाद जी हैं। तो इसमें जो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा वो सी हो जाएगा, यानी आधुनिक हिंदी साहित्य की पहली आत्मकथा के लेखक जो है माने जाते हैं जयशंकर, सॉरी हरवंश राय बच्चन जी माने जाते हैं।
अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि कार्य के आरंभ में ही विघ्न पड़ना किस मुहावरे का अर्थ है। अगर कोई कार्य हम शुरू करते हैं और शुरू में ही आ, समस्याएं आने लगती हैं तो किस मुहावरे का वो अर्थ है। ऑप्शन ए सिर मारना, ऑप्शन सिर पर सेहरा बाध हो, बाधा होना, ऑप्शन सी सिर मुड़ाते ही ओले पड़ना और ऑप्शन डी सिर पर शैतान सवार होना। तो क्वेश्चन यहाँ पे आपका आंसर पता चलो गया होगा इस क्वेश्चन का कि क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। तो ऑप्शन सी सही होगा। जी हाँ बिल्कुल, कि सिर मुड़ाते ही ओले पड़ना मतलब किसी कार्य को आरंभ करते ही उस कार्य में विघ्न पड़ना, कोई समस्या आना, ये सिर मुड़ा मुड़ाते ही ओले पड़ने का जो है मुहावरे का अर्थ होगा। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, किस कवि को कवियों का कवि कहा जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ऑप्शन ए धर्मवीर भारती को, ऑप्शन सी शमशेर बहादुर सिंह को, ऑप्शन सी रघुवीर सहाय को और ऑप्शन डी सर्वेश्वर दयाल सक्सेना को। को क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा, यानी शमशेर बहादुर सिंह जी को कवियों का कवि कहा जाता है। अगले प्रश्न पर हम लोग चलते हैं, क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन। क्वेश्चन है कि दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना, किस रचनाकार की पंक्तियां हैं। किस रचनाकार ने पंक्तियां लिखी हुई हैं। Option A Tulsidas, option B Kabir, option C Keshavdas और ऑप्शन डी सूरदास। तो क्वेश्चन फोर्टीन का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा। बी यानी कबीर दास जी ने ये पंक्तियां लिखी हुई थी। दशरथ सुत तिहु लोक बखाना, राम नाम का मरम है आना। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा क्वेश्चन ये डिस्प्यूटेड है, कहीं कहीं इसका तुलसीदास भी मिलता है आ, इसका आंसर, ठीक है ना। तो जो भी करेक्ट आंसर अगर आप लोगों के पास होगा तो ज़रा मुझसे भी शेयर करिएगा। चलिए अगले प्रश्न पर हम लोग चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है और ये बहुत ही महत्वपूर्ण और बेसिक क्वेश्चन है। हिंदी का पहला पत्र क्या है? Option A Udant Udant Martand, option B Itihas Timirnashak, option C Banaras अखबार और ऑप्शन डी हरिश्चंद्र मैगजीन। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और कई बार ये क्वेश्चन रिपीट भी हुआ है। हिंदी का पहला पत्र कौन सा था? तो ऑप्शन ए करेक्ट इसका आंसर हो जाएगा उदंत मार्तंड जो है हिंदी का पहला पत्र है। ये क्वेश्चन बहुत बार रिपीट हुआ है अनेक परीक्षाओं में, इसलिए क्वेश्चन को आप लोग रट लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग चलते हैं और क्वेश्चन हम लोगों का है सिक्सटीन, यानी सिक्सटीन क्वेश्चन नंबर है, चिंतामणि किस निबंध संग्रह है? चिंतामणि जो है किसका निबंध संग्रह है? ऑप्शन ए है बाल मुकुंद जी का और ऑप्शन बी हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का, ऑप्शन सी रामचंद्र शुक्ल जी का और ऑप्शन डी श्याम सुंदर दास जी का। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्सटीन का वो सी सही हो जाएगा, रामचंद्र शुक्ल जी का जो है ये निबंध संग्रह है चिंतामणि। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, काशी नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना किस वर्ष में हुई थी? ये भी क्वेश्चन महत्वपूर्ण है और क्वेश्चन कई बार यूपी ट्रिपल एस सी में रिपीट हुआ है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन है, 1993, ऑप्शन बी 1900, ऑप्शन सी 1903 और ऑप्शन सी डी जो है 1905। तो 17 का जो सही आंसर हो जाएगा वो ये हो जाएगा 1993 में जो है काशी नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना की गई थी।
अगला प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है, प्रेम सार जो है किसकी रचना है? ऑप्शन ए मुंशी सदा सुद मुंशी सदा सुखलाल जी की है, ऑप्शन बी जो है सरदार मिश्र की है, ऑप्शन सी लल्लू लाल जी की है और ऑप्शन डी राम प्रसाद निरंजनी की है। तो क्वेश्चन नंबर एटीन का जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा और सी सही हो जाएगा, लल्लू लाल जी की है। और क्वेश्चन नंबर नाइनटीन जो है, व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा के कितने भेद होते हैं? ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी चार, ऑप्शन सी पाँच और ऑप्शन डी छः। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी सही हो जाएगा, यानी व्युत्पत्ति के आधार पर संज्ञा के जो है पाँच भेद होते हैं, वैसे संज्ञा के तीन भेद माने जाते हैं, जो प्रमुखता अगर हम बात करें। अगला क्वेश्चन है और आज के सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है, हिंदी के शब्दों का लिंग निर्धारण किसके आधार पर होता है? यानी अगर हिंदी के शब्द हैं तो पुरुष लिंग में है, स्त्री लिंग में है, किसके आधार पर उसका निर्धारण होता है? ऑप्शन ए प्रत्यय, ऑप्शन बी संज्ञा, ऑप्शन सी क्रिया और ऑप्शन डी सर्वनाम। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा, क्रिया के आधार पर शब्दों का निर्धारण होता है तो किस लिंग के हैं, पुरुष हैं या फिर स्त्री लिंग के हैं। और लिंग से संबंधित भी क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं, तो ये भी क्वेश्चन आप सभी लोग ध्यान रखिएगा। और आज के सीरीज के जो बीस महत्वपूर्ण प्रश्न बन रहे थे वो कंप्लीट हुए और I hope कि आप सभी लोगों को ये सीरीज काफ़ी अच्छी लगी होगी। और यदि ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और इससे संबंधित अपने व्हाट्सएप पे ग्रुप में जरूर शेयर करिएगा। इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ सबसे पहले जॉब एजुकेशन से रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट, परीक्षाओं से संबंधित नोट्स, प्रैक्टिस सेट, अथेंटिक्स जो है प्रोवाइड कराए जाते हैं और ये आपके परीक्षाओं के लिए काफ़ी लाभकारी सिद्ध हो सकते हैं। फिलहाल वीडियो पूरा देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, thank you.